फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप ठीक होंगे, आपके घर में सब स्वस्थ और मस्त होंगे। आज मैं फ्रेंड्स आपको मसाज के बारे में बता बन ब्लॉग बनाने जा रही हूँ कि क्या कहते हैं, बेबी का मसाज कैसे किया जाता है। मेरे पास छोटा बेबी तो था नहीं, पर मेरी बेबी भी पाँच साल की है। जब से बच्चा पैदा होता है और पाँच साल के बच्चों तक का हम मसाज कैसे करते हैं उसके बारे में बताऊँगी मैं। स्टेप बाय स्टेप करके आपको पूरा दिखाऊँगी कि मसाज कैसे शुरू किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, आप मेरे ब्लॉग में मेरे साथ जुड़े रहिए। चलिए हम शुरू करने जा रहे हैं। पहले कैसे करते हैं, पहले हम सर से मसाज करना चालू करते हैं। आपकी मर्ज़ी है, पैर से भी कर सकते हैं। वैसे मैंने ज़्यादातर मेरी बेबी हुई थी तो मेरी सास ने पहले सर से ही मसाज करना चालू किया था, क्योंकि मैंने मैंने बच्चों को नहीं मसाज किया और क्या कहते हैं, इतना मुझे एक्सपीरियंस भी नहीं था। शुरू शुरू में शादी होती थी किसी को भी एक्सपीरियंस नहीं होता, तो वही हमारी सास वगैरह करके बताती हैं। तो वो गाँव की थी तो मैंने देखा था उनको सर से मसाज करती थी, या पैर से भी कर सकते हैं आप, शुरू कर सकते हैं, आपको जहाँ से कंफर्टेबल लगे आप वहाँ से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सर से हमने मसाज किया। सर पे हम, क्योंकि बच्चों का जो तारुआ होता है वो हल्का होता है, पहले हम उस पर तेल लगाते हैं। तेल लगा के हल्के हल्के हाथ से उनका मसाज करते हैं। पाँच मिनट तक तो मसाज करना ज़रूरी ही होता है। फिर उसके बाद सर का मसाज करने के बाद हम दूसरे स्टेप आते हैं फेस पे। फेस का मसाज करते हैं, फेस पे तेल लगाते हैं, आँखों के आँखों के पास, नाक के पास, जो नाक की हड्डी होती है बच्चों की बैठी होती है, तो उसको हम धीरे धीरे हाथों से तेल लगा के उसको धीरे धीरे उठाते हैं और फिर आ जाते हैं मुंह के पास। उसके बाद आ जाते हैं मुंह के पास।
मुँह के पास।
मुंह के पास हम आके मालिश करते हैं। तो क्या कहते हैं, बच्चों के जो दांत होते हैं, मसूड़े जो होते हैं, वो अंदर चले जाते हैं, बाहर नहीं निकलते। फिर उसके बाद हम तीसरा स्टेप करेंगे गर्दन। गर्दन जो बच्चों की होती है वो अंदर की तरफ होती है, क्योंकि गर्दन की हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं बच्चों की शुरू शुरू में, तो वो गर्दन पे हम मालिश करते हैं ताकि बच्चों की गर्दन की हड्डियाँ मजबूत हो। तो उसके लिए हम पाँच मिनट गर्दन को देते हैं, गर्दन पे ही मालिश करते रहते हैं हल्के हल्के हाथों से, तो क्योंकि बच्चे को सहन नहीं होती। कोई कोई बच्चा ऐसा होता है कि जैसे कि मालिश आराम से करवा लेते हैं और कोई बच्चा ऐसा होता है कि रोने लग रोने लग जाते हैं। तो हम छोटे बच्चों को मालिश करने से पहले हम फीड करवा सकते हैं ताकि उनका पेट भरा रहे तो आराम से मालिश करवा सकें। तो मेरी तो ये बड़ी बच्ची है, तो मैं तो आपको स्टेप करके बता रही हूँ कि ऐसे स्टेप करना चाहिए।
फिर उसके बाद हम सीने पे मालिश करते हैं बच्चों का, जो सीने की हड्डियाँ भी मजबूत रहे और एक भी मतलब अंग नहीं छोड़ते, सब अंग पे मालिश करते हैं। फ्रेंड्स, ये तो मेरी बड़ी बड़ी बेटी है और मैं वीडियो में आपको बता रही हूँ तरीके कि कैसे कैसे मालिश करा जाता है। आपको तो पता होगा कि पूरे प्रॉपर तरीके से कपड़े उतार के जब मालिश करते हैं। वीडियो में ऐसा अलाउ नहीं है करना, इसलिए मैं बिल्कुल ऐसा बता रही हूँ आपको करके। तो आप जब कीजिएगा मालिश तो पूरे तरीके से प्रॉपर कपड़े कपड़े उतार के और धूप में बच्चों की मालिश कीजिएगा। मैं तो सरसों के तेल से करती हूँ मालिश बच्चों की, नहीं तो डाबर लाल तेल है और भी ऑयल है जो आपको जिससे अच्छा लगे उससे कीजिएगा। पर हमारे तो गाँव में ज़्यादातर सरसों के तेल से ही शुद्ध सरसों का तेल माना जाता है और गर्म भी होता है सर्दियों में, तो सरसों का तेल से ही मालिश किया जाता है बच्चों की। फिर आ जाइए फ्रेंड्स हाथों पे। हाथों पे हम बच्चों की पाँच मिनट तक मतलब हर अंग में पाँच मिनट तक ही मालिश करते हैं। तो क्या कहते हैं, हाथों पे हमने पाँच मिनट तक मालिश किया ताकि हाथों की हड्डियाँ भी मजबूत रहे बच्चों की। देखिए छोटे बच्चों को मालिश करते हैं तो बहुत आराम मिलता है। कोई कोई बच्चा ऐसा होता है कि मालिश करते करते ही सो जाता है। देखिए मेरी बेबी भी चार पाँच साल की है तो उनको भी आराम मिला तो थोड़ा सा रिलैक्स करके आँखें बंद करके लेट गई हैं। उनको अच्छा लगता है मालिश करवाना। बच बचपन में भी उनको बहुत ही अच्छा लगता था मालिश करवाना। जब अम्मा करती थी या मैं करती थी मालिश तो ऐसे ही रिलैक्स करके सो जाती थी। तो देखिए वो भी अब ऐसे आराम करके सो रही हैं, उनको अच्छा लग रहा है मालिश करवाना। घर में छोटे बच्चे होंगे फ्रेंड्स तो क्या कहते हैं, आप उन बच, बच्चों के साथ खेलिए और इन्जॉय कीजिए, उनसे बातें कीजिए ताकि बच्चा भी आपकी बातों को सुने, खेले और क्या कहते हैं, उनकी भी एक्टिविटी हो जाती है बच्चों की और यहाँ मालिश भी हो जाता है ताकि बच्चों को पता भी नहीं चलता कि मालिश कब हो गया, नहीं चलता कब मालिश हो गया और बच्चे आराम से मालिश भी करवा लेते हैं। पैरों के तारवे पे भी हम पाँच मिनट तक मसाज करेंगे, उनके पूरे पैरों पे प्रॉपर तरीके से पाँच मिनट तो देंगे ही। और जो इनकी उंगलियाँ होती है उनके छोटे बच्चों के अंदर मिट्टी वो पसीने से मैल वगैरह जम जाती है तो उसको तेल लगा के अच्छी तरह से साफ़ भी कर देंगे। और घुटने पे भी हम अच्छी तरह से मालिश करेंगे ताकि उनका वर्ड ब्लड का संस्करण होता है अच्छी तरह से हो जाए। जो बच्चों का पैर में हम मालिश कर रहे हैं, जो बच अच्छी तरह से पाँच मिनट इसलिए करते हैं ताकि तेल पूरा अच्छी तरह से पूरी बॉडी में सोख ले, ताकि तेल उनके बॉडी में अच्छी तरह से पहुँच जाए। बच्चों का ब्लड जो संकुलन होता है वो अच्छी तरह से हो जा, होने लग जाए। इसीलिए हम इतनी देर तक मसाज करते हैं बॉडी को और बॉडी पूरा को अच्छी तरह से बने रहे ताकि वो जो त्वचा होती है रूखेपन सा आ जाता है तो वो नहीं आएगा। बड़े होके बहुत दिक्कत होती है, किसी की स्किन ऑयली होती है, किसी की स्किन ड्राई होती है तो उसमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है क्योंकि हम मालिश नहीं कर पाते अच्छी तरीके से। जब भी बच्चों की स्किन ऐसे हो जाती है तो फिर उसका इलाज करवाते रहते हैं। तो फिर जो बच बचपन में जितनी अच्छी मालिश हो जाएगी उतना ही बच्चा आपका स्वस्थ और मज़बूत और अच्छा बना रहेगा।
बैक साइड।
और जितना ही कम मालिश हो पाएगी, उतना ही बच्चे को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम इसकी। फ्रेंड्स तो फिर हम आते हैं बैक मसाज पे। बच्चों को उल्टा करके हम लिटा देंगे और उनके जो पीठ है, उनको अच्छी तरह से तेल लगा के पाँच मिनट तक उनको मसाज करेंगे। जो रीढ़ की हड्डी होती है, उन पे अच्छी तरह से तेल लगा के प्रॉपर तरीके से उस पर अच्छी तरह से पाँच मिनट, पाँच दस मिनट आप मसाज कीजिए ताकि उनकी रीढ़ की हड्डी मज़बूत हो। ज़्यादा आगे चल के जैसे कम रीढ़ की हड्डियों में ही ज़्यादा बच्चों को दर्द होता है तो उसमें दर्द ना हो। मसाज जितनी अच्छी तरह से करेंगे, उतना ही आपका बच्चा स्वस्थ और मस्त रहेगा। हमने बैक मसाज कर लिया फ्रेंड्स, फिर उसके बाद बैक मसाज के बाद हम बच्चों के आ जाते हैं पैरों पे। पैरों पे भी ऐसे ही पाँच दस मिनट मसाज करेंगे, फिर उसके बाद मसाज करने के बाद बच्चों के पैरों का हम एक्सरसाइज भी करेंगे, क्योंकि हमारी जो सासू माँ थी तो वो बच्चों के मसाज करने के बाद जितने आधा घंटा, एक घंटा जितना मसाज करती हैं, फिर उसके बाद वो पैरों एक्सरसाइज वगैरह भी करवाती हैं, ताकि बच्चों का जो ब्लड संक्रमण है रुका ना रहे, चलता रहे, बच्चों का ब्लड चलामान रहे, ताकि जितना अच्छी तरह से मालिश करेंगे कि हमारी सासू माँ भी यही कहती हैं कि जितना बच्चों की मालिश करोगे उतना ही बच्चे आपके जल्दी चलने लग जाते हैं और चलने में दिक्कत नहीं होती, धीरे धीरे खड़ा वगैरह होने लग जाते हैं। वो मालिश के ऊपर डिपेंड करता है कि आप मालिश कैसे बच्चों की करेंगे जिससे आपका बच्चा जल्दी चलने लग जाए, भागने लग जाए, फुर्तीला बने आपका बच्चा। जितनी ही आप अच्छी तरह से प्रॉपर तरीके से मालिश करोगी उतना ही बच्चा आपका एक्टिविटी कर, उतना ही बच्चा आपका एक्टिविटी जल्दी करके दिखाएगा फ्रेंड्स। इसीलिए मालिश आपको डेली रूटीन में ही बना के रखना चाहिए। सर्दी हो तो जैसे आपका धूप निकले या कमरे में धूप नहीं कभी कभी ऐसा होता है कि धूप नहीं निकलता तो हम कमरे में भी कर सकते हैं। अच्छी तरह से खिड़की वगैरह बंद करके और दरवाजे वगैरह बंद करके हम कर सकते हैं मालिश बच्चों की। अगर गर्मी हो तो गर्मी में तो आप कहीं भी कर लीजिए मालिश, कमरे के अंदर ही ज़्यादातर करते हैं। और धूप हो और ठंड हो तो क्या कहते हैं, धूप में बच्चों के कभी कभी धूप निकलती है तो धूप में लिटा के आप बच्चों की अच्छी तरह से मालिश कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से। और एक मालिश के बाद एक्सरसाइज भी ज़रूरी है। आपका बच्चा एक महीने का हो गया हो तो बच्चों को थोड़ा बहुत हाथ पैर भी हिलाना चाहिए और बच्चों की एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। हमारी सासू माँ तो ऐसे ही करती थी, मालिश करने के बाद एक्सरसाइज भी ज़रूर करती थी बच्चों को, क्योंकि मैं उन्हीं से देखती रहती थी कि बच्चों को कैसे कैसे करती हैं। तो सेकंड बच्चा हुआ तो मैंने भी उनका मालिश वगैरह, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट बच्चे में देख लिया था कि मालिश वगैरह कैसे करे की जाती है, तो मुझे भी आ गया था अच्छी तरह से मालिश करना बच्चों की। तो फिर मैंने उन्हीं से सब कुछ सीखा है फ्रेंड्स, क्योंकि अपने आप तो कुछ नहीं आता। जब हम किसी को देखते हैं करता हुआ तो उसी उसी से हम सीखते हैं। तो ये है कि मेरा बड़े बच्चा है तो उससे अच्छी तरह से एक्सरसाइज भी नहीं हो पा रही है। छोटे बच्चों को तो आप प्रॉपर तरीके से आराम से रखें, क्योंकि वो छोटे होते हैं तो आराम से रख के तुम आप कहीं भी मालिश कर सकते हैं।
एक्सरसाइज वगैरह करवा। इसीलिए फ्रेंड्स, बच्चों को मालिश के बाद एक्सरसाइज भी करवाना ज़रूरी होता है ताकि उनकी हाथ पैर हिलाएँगे तभी उनका मतलब कि हड्डियाँ मज़बूत भी होगी और बच्चा आपका स्वस्थ भी बनेगा, फुर्तीला भी होगा, जल्दी भागेगा भी। इसीलिए फ्रेंड्स, चलना भी जल्दी वो सीख जाते हैं। जितनी अच्छी आप उनको मालिश एक्टिविटी करवा सकते हो उतना करवाइए फ्रेंड्स, क्योंकि आजकल के बच्चे तो ज़्यादातर माँ होती हैं कि मालिश करना नहीं आता उनको और घर पे अच्छी गार्डियंस भी नहीं मिल पाती ताकि उनको मालिश करवा सके। ये सब यूट्यूब पे ही देख, कुछ ऐसी भी होती है जो यूट्यूब पे देखती हैं कि कैसे करा जाता है। तो इसीलिए फ्रेंड्स, हमने यूट्यूब पे ये वीडियो डाला है ताकि आप देखें, सीखें और करें अपने बच्चों को, किसी की ज़रूरत ना पड़े आपको। अगर घर पे कोई आपका बड़ा ना हो तो आप यूट्यूब के चैनल पे खोल के दे सकते हैं कि मालिश कैसे की जाती है बच्चों की। क्योंकि आजकल फ्रेंड्स, आजकल जो कुछ हमें नहीं आता हमें यूट्यूब, क्योंकि किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, घर पे बड़ा हो या ना हो या आपका मन नहीं कर रहा पूछने का, तो आप यूट्यूब के चैनल पे खाना बनाने को, मालिश का हो, कुछ भी चीज़ हो, सब आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। क्योंकि अधिकतर लेडीज़ जो घर की महिला होती है, हम हम जैसी, तो वो सब यूट्यूब पे ही सीखती है क्योंकि उनका कोई बता। मेरे वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा।